कि अब बाणिंग लास जैसा कि आप लोग को पता है कि अपनलोग अभी ऑनलाइन क्लास से स्टार्ट कर रहे थे एलक्सी में चेप्टर नंबर अब लोग वन टू कंप्रेट कर चुके और अब आपका है चेप्टर नंबर थी पॉपलीशन स्लेटेट है इसका जो पहले वाला हम लोग पहले कर चुके हैं और अभी आपका पार्ट भी है आज यह आपका चेप्टर कर जहां भी है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन है कि अगर टॉपिक हो जाता है तो हमारा जो चेप्टर में थी भी हो जाएगा पॉपलीशन देंसिटी की बात करेंगे मैं आपको पहले आप लोगों को सर्म में आ गया होगा देंसिटी पॉपलीशन की नहीं लिए आठी काफी ऐसे और भी फेक्टर है जिसके हम लोग देंसिटी निकालते हैं फ़ड़ा सब्सक्राइब के अपने लोग तो देंसिटी पॉपलीशन को देख लो पॉपलीशन के अंदर कितने लोग है उसी का हम लोग देंसिटी पॉपलीशन के अंदर बोलते हैं तो दुनिया के अंदर देंसिटी पॉपलीशन कहां कितनी है तो वो देख लीजेगा पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके कि डेंसिटी के उपर बहुत से फैक्टर है याद रखना दुनिया के अंदर जो आपके पॉपुलेशन की जो डेंसिटी वह है बिल्कुल अनीकुल है मतलब कहीं पर बहुत जाधा डेंसिटी मिलेगी तो यह देनसिटी आपको बहुत जादा कम चारिक समजोगे आपका लगब पूरा का पूरा नहीं पर Hudson सबivities नहीं कहीं कम है एक है तो इस तरइक आपका चलता है पोरी दनिया प्रलीशन की बात करेंगे ठीजनBooklike i7 SM कि अलगी मैं पड़िकेडरेGS सबीकंट अपकर दोट। शॉल इंटिवपिंशन आशड़ा अगर UP पॉप्यशन अहाफि है ndयार आप अपोलीसिटीटियों आपको पहले अपको पहले भी बताया कि दुणिया के इंदर सबसे ज्यादा सब्सक्राइब इंदिया और लिटा नांट नमप पर जिसको लोग नॉट पूल भूड़्याफ कि Hebe सब्सक्राइब करें तो उसकी वजह से हमारा एशिया का जो डेंसिटी रहेगा एशियन जो डेंसिटी वह 116 के आसपस एक युरोप की अगर आप बात करोगे युरोप के अंदर आपका रहेगा 32 अफ्रीका उसके नाम बाद में नंबर थर्ड पर आ जाता है अफ्रिकन नॉर्थ अमेरिका नॉर्थ अमेरिकन जो डेंसिटी है वह है आपकी 16 और साओध अफ्रिका की सब्सक्राइब कि अपकी 20 कि साओध कि अमेरिका की है आपकी 20 और ओशियाना की है आपकी 3 पूरी दुनिया की डेटा आते हैं इंदर बहुत अच्छी समलें इसको तो और यह जो डेटा है यह आपको याद करने है आगे बढ़ेंगे हम लोग फ्रॉम दो पॉपुलिशन देंसिटी पॉट अफ यू दो फाइफ इसकी पांच केटेगरी बना रखी हम लोगों ने पांच केटेगरी के एकरडिंग उन्होंने देंसिटी पॉपुलिशन को बता र कि वेरी हाई के बाद में सेकंड नंबर पर आएगा आपका हाइड एंसिटी कि थर्ड नंबर पर आएगी आपकी नॉर्मल पॉर्ट नंबर पर आएगी आपकी लोड एंसिटी लास्ट वन इस वेरी लो यह जो मैंने पांच कंट्री लिखी ती उसी के के टेगरी है वेरी हाई के अंदर आएगा आपका एशिया और जो सबसे जो वेरी लो है उसके अंदर आएगा आपका ओशियान आप ये सारी के सारी कातेगरी को divide करके हम लोगों ने density of population को discuss कि आथा तो ये आपका जो पहला point है ये आपक का discuss आपके density की category आपको पॉंट नमबर वनिया पे अंप्लीट हो जाओ को नमबर 2 में चलेंगे फटर्ड के अंदर है ना इसकेंड होगा आपका अगर आप लोग इसकी बात करेंगे तो इसके अंदर आपका सबसे पहले रहे जाता है आप अप्पुलीशन इंगर अब अभियरेची नीट ट क्या है पॉप्लीशं ग्रोथ का मतलब पहुत है एक एंटरवेल केदर नहीं अए 10 ना पाफटिए। अधिक फोपुलीशन के अब फुल्टी ने इसका अभुए फोलते हैं फोली आप आप एक हमारे याप पॉपॉर्फ निकालने चाहिए तू तो आपको हमेश्य जो गुरॉथ है। जो में मिल सकती है हमेशा पॉपुलीशन ग्रोध प्लेस में आती है अगर कोई नेच्छल क्लामेट इस पे ना हो तो पॉपुलीशन ग्रोध का भी सबसे बढ़ा है दूसरा अगा आपका डिक्रीज death rate decrease death rate जब मरने की जब दर होगी वो कम हो जाएगी जब death rate आपकी decrease जाती है तो population की जो आपकी ग्रोथ हमेशा बढ़ेगी और जब बढ़ेगी तो उसका सीधा-सीधा असर काहां पड़ेगा population density पर थर्ड पॉइंट आता इंशूर्ड food eligibility देखो जब खाने के साधन होगा जब भुक्मरी नहीं होगी लोगों के पास sufficient खाना होगा तो food eligibility की वज़े से भी आपकी population जिन्दा रहे जाती है और उसकी वज़े से भी क्या होता है आपका population density बढ़ता है एक और आएगा आपका इंडस्टलाइजिशन से मिलता है रोजगार जब इंसान के पास में अच्छा खाना अच्छा नौकरी वगरा होगी तो उसकी population भी अच्छी से ग्रोग कर जाएगी यह भी एक प्रेक्टर है population growth के और density population के बढ़ने के नेक्स्ट आएगा आपका साइंटिफिक डेवलेपेंट साइंटिफिक डेवलेपेंट तो वह साइंस और टेक्लोजी ने इतना डेवलेपेंट कर रखा है कि ऑनने एवरेज अकर देखी जाए एवरेज जो नंबर ओफ हमारी एज है वह बहुत बढ़ चुकी है क्योंकि मेडिकल फेस्टिटी बहुत इंप्रूड होगी और विदा मेडिकल फेस्टिटी एक इंसान की ओनने एवरेज है उसको भी हमने स्ट्रेच कर रखा तो आपकी जो मेडिकल है फेसिलिटी यह आपकी इंप्रूव होगी एक आदमी अगर देखा जाए जिसकी नॉर्मल तरीके से हो जाने कि वह अपने उमर को 10-15 साल स्ट्रेच कर चुक मेडिकल का समय अगर कोई वार नहीं हो रही है कंडिशन बिल्कुल एप्रप्रियेट चल रही है तब भी पॉपलेशन बढ़ेगी नहीं तो देखा गया है कि पॉपलेशन कम होने के जो आउटर एफेक्ट है इसके अंदर वार भी एक सबसे बड़ा कारण जाता है जब कोसी की पॉपफुलेशन कम करें तो वर कर सकते हो वार करने से भापुलेशन डिक्रीज होती है यह फिनॉमेना देखे गए यह ऐसा नहीं कि अब जनसंक्र करने के वार करनी चुलू करतो तो यह अभी होता नियंस और यह यह एक फ्रैक्टर माना गया है पॉपुलेशन नह लोग माइगरेट हो जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह जब लोगों का माइगरेशन होगा अगर सपोस करो एक प्लेस ये प्लेस ए है एक प्लेस से बी की तरफ अगर आपका माइगरेशन होता है तो याद रखना एक से अगर आदबी बी की तरफ गया तो एक की पॉपलेश ठीक है अब हम लोग इसके solution की बात करेंगे किसका solution क्या है कि यह जो सारी चीज़े अगर आपको इसको कम करना है तो कम करेंगे हम लोग उनकों से solution करेंगे तो major problem क्या आती है solution से पहले बात कर लेते हैं कि और major problem major problem कि तो जब भी density of population बढ़ेगा उसकी वज़े से एक और तो था रैपिड ग्रोध होती है कि रैपिड ग्रोध इन पॉपलिश्ट जन संक्या का तेजी से बढ़ना जन संक्या वे स्पोर्ट जिसको में बोलते हैं वह यहां पर स्टार्ट हो ठीक है अब जन संक्या को जैए के बुद करना है जिए जब जन संक्या जादा होगी तो हमारे जो सोर्सी वह बहुत ज्यादा लिमेटेड हो जाएंगे अर्य कि अ संसाधन कम होंगे जन संक्या बड़ी तो संसाधन चाहिए संसाधन चाहिए तो सिदा-सिदा संसाधन पर भी असर बढ़ता है काफी एसी जगह हैं जहां नए एरिया इसको डेलफ करना पड़ता है जो खेपी की जो जमीने हैं या शेर के आसपास की जमीने उसको भी काट के उस कॉलोनी बना दिया जाए तो घर वाली प्रॉड्लम को भी सौल करना पड़ता है नेक्स जो लास्स इसका जो टॉपिक है वह आपका और नेचरल एंड यूमन प्रॉइबिशन ठीक है नेचरल जो रिसोर्स इस यह भी आपके धिरे-दिरे कम होने शुरू हो जाते हैं जंगल खतम हो जाएंगे जंगल पर भी और बड़न पड़ता है और हुमन का प्रॉइ आपके सारे फेक्टर क्यों दिखाए देते हैं क्योंकि आपकी पॉपॉलीशन बड़ी अब उसका सॉलीशन देख लो आप लोग कि में आपका जो सॉलीशन क्या है सुलीशन डिस्स कर लेते हैं कि अगर पॉपॉपॉलीशन अगर बढ़ रही है तो इसको सॉलीशन निकालने के लिए सबसे पहले हमें ग्रोध करने पड़ेगी हमारी एकोनामिक एकोनामिक डेलेप्मेंट होने शुरू हो जाएंगे फैक्ट्री ज्यादा बढ़ेगी प्राइम्गी सेकंड्री सेक्टर ज्यादा इंप्रूव होंगे तो उसकी वज़े से क्या फायदा होगा आपको आपकी जो यह पॉपुलेश वो पॉपॉलेशन प्राइल्डवल में रहते ही पॉपॉलेशन एक मिहां जाएगा इंदण कर चूपस शुखेश क्यों यूद्ध दिसक्ट है और अगर आपको देख जाए फॉपॉलेशं प्राडड्लम है तो है तो इसरी प्राड बिके निसको अगर सभी तरीके से इस् लोगों को टेक्निकली आप ट्रेंड कर देते हो अगर उनको अगर आप लोगों ने किसी भी चीज को अच्छे से गर ट्रेंग दे दी तो वह आपके लिए बहुत बेनिफिशल रहे जाएगी जन्संक्या पॉपलिश्ट यह भी एक टेक्निकल ट्रेंग भी एक बहुत अगर आप मरीड रिसोसिस के लिए तो और इंदर मिल जाते हैं और जब अंदर मिल जाते हैं इसका भी तेजी सिस्टेमाल कर सकते हैं पॉपलिशन कंट्रोल करने का एक सबसे बड़ा हतियार है लेट मैरेज़ेस कि हम लोगों ने पिश्क्ली क्लास में डिसकॉस किया था कि कि हमारे हां पर शादियों की जो उमर है लीगल उमर माने के यह बॉइ के लिए 21 साल और जब कि गर्ल के लिए 18 साल अगर इस उमर को बढ़ा दिया जाए बॉइक की अगर आप 25 कर देते हो और गल की आप 21 कर देते हो तो उसे क्या होगा कि शाधियां लेट होगी शाधी ले बहुत इंपर्टेंट चीज़े हैं अब फैंबली प्लानिंग इस इतना बड़ा हाथियार है कि जिसकी वज़े से आप रिसोसिस को भी कंट्रोल कर सकते हो और जैसे को भी कंट्रोल कर सकते हो पहले के अंदर क्या होता था कि फैमली के अंदर फादर और मदर उनके जो बच नया कॉंसेट आया है यह मैंने आपको पहले बढ़ा था हम दो और हमारे दो जब दो से दो कयोंगे तो याद रखना पॉपॉलेंशन आपकी स्टेबल हो जाता है पहले मंटिपलेक्शन होता था अब स्टेबल होता है और आजकल तो लोगों ने एक और सिस्टम कर रखा हम भी जल रहा है तो यह भी बहुत बड़ी चीज है कि अगर आप कैसे इसको रुखोगे बच्चे लिमिटेड होंगे रिसोसिस कम का इस्तेमाल होगा तो अब तक हम लोगों ने जो डिसकस किया है वो डेंसिटे और POPFiblishten out of density in the world वेल्ड में क्या रहा है सारा कर सारा आपको बता दिया था अगोगा टैंशाइक संधूर्ण को नई समझ में सब्सक्राट करूबहरं करें क्ätz कि सरीजी समझ में आई नहीं है चेप्टर नंबर 1, 2 & 3 आज यहां कम्प्लीट है इसके बाद आप लोगों को कुश्चन अंसर्स करने और कॉपी मेरे को मंडे को सब्सक्राइब कराने इसकूल में आपने चेप्टर पढ़ा है तो यह आपको बिल्कुल इसी चीज़े लगेगी क्योंकि तीसरी क्लास है मेरी इसी चेप्टर पहले मैंने इंट्रोडेक्शन पढ़ाया था हाफ पाट कलका है और हाफ पाट यह वाला तो तीन क्लास के अंदर लगबग आपको इसका